सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel, channel Mahalaxmi की ओर से रात्रि आठ बजे आपके पास आज गुरुवर की यादें, जो अंतिम विदाई अंतिम देख रहे हैं आप, ये संस्कार के दृश्य अपने सब कुछ अपनी आंखों में कईयों ने कैद किए होंगे, हजारों ने कैद किए हैं और हजारों ने चित्रों को इसको देखकर अपने दिलों में छुपा लिया हो। पर आपको आज दस ऐसे अनुभव, ऐसे चित्र, ऐसे वीडियो, ऐसे संस्मरण दिखा रहे हैं आपको जो आप इस जीवन में नहीं, आने वाले दस भव में भी अपने इस दिल में याद रखेंगे। ये काया तो छूटती जाएगी, पर वह ऐसे चित्र होंगे जो हमें बार-बार अंदर गुरुवर की याद के साथ सिमट के रखें। ऐसे दस अनोखे क्षण, अनोखे चित्र जो हम आपके पास अब इस अंतिम संस्कार के दृश्य देख रहे हैं आप, इसके बाद आपको दिखाने जा रहे हैं। कहते हैं इनको एक बार देखने के बाद सचमुच आंखों से आंसू ना निकले तो फिर वह भक्त किया। अट्ठारह घंटे बाद अग्नि संस्कार के बाद यह दर्शन। कौन आए थे रात को? प्रकृति से अदृश्य कौन सी शक्तियां थी जिसने सुबह आठ बजे भी यह दृश्य देखने को हमें उद्वेलित कर दिया। कोई नहीं समझ सकता कि कल जो संस्कार किए गए थे उसके बाद आज सुबह भी इस तरह अग्नि प्रज्वलित रहेगी। विश्वास नहीं होता। लोग कहते थे खूब श्रीफल चढ़े, खूब गोले चढ़े, इसलिए हुआ। नहीं, तब भी वह इतनी देर अग्नि हो जाए। ये कहते हैं दुनिया का जाने के बाद भी इन्होंने जो चमत्कार दिखाया है, कहते हैं सवा लाख किलोमीटर की पैदल यात्रा पचपन सालों में की इन्होंने, इससे ज़्यादा पग यात्रा की, कोई जूते चप्पल नहीं। और उसके बाद जाते जाते भी ये अग्नि आज भी देदीप्यमान जो सुबह थी, इसने सबको मंत्र मुग्ध कर दिया। जब लोग सुबह दर्शन करने गए, आश्चर्य का एक महात्म रूपे यह देखने को आज मिला। लाखों वर्ष पहले के अयोध्या की आज फिर याद आ गई। जी हाँ, राम राज्य की, राम राज्य की तब की जब हमारे श्री राम वनवास में थे, भरत उनसे मिलने आए थे और भरत ने उनसे फिर वह तो नहीं आए तो उनकी चरण पादुका लेके चौदह वर्ष यहाँ पर सिंहासन पर रखा था। आज उस सिंहासन पर देख रहे हैं आप गुरुवर की तस्वीर और पूरा संग रखा है। आज ये दृश्य देखकर हर कोई निशब्द था, स्तब्ध था, चिंतन मनन था। कल इस पर गुरुवर विराज रहे थे, आज वहाँ पर तस्वीर है, जैसे वह तस्वीर आज हमारे हृदय में विराजित हो गई है। अब मेरा कौन पूछ रहा यह सिंहासन, सबको कोई ना कोई मिल जाएगा। अरे मेरे ऊपर बरसों आचार्य श्री बैठे, कहते हैं जब वो रास्ते में चलते जिस शिला पर विराम करते रहे वह शिला अनमोल हो जाती थी। उनके बैठने से आज भी पूजनीय जगह जगह। कहते हैं जो पड़ोस में उसके जो चाय वाला होता था वह भी धन्य अपने को समर्थ बन जाता था, नहीं देता किसी को। आज ये मेरा सिंहासन जिस पर मेरे गुरुवर बैठे थे, जो कल तक बैठे थे, आज मैं कैसे सुना हो गया। कोई मुझसे भी तो पूछे, मेरे अंदर भी जान होती है, उस गुरुवर की पहचान होती है। आज ये शायद इसके भी आंसू नहीं रुक रहे होंगे। अंतिम क्षण का वह वीडियो अट्ठारह तारीख को ब्रह्म मुहूर्त के समय का, जब सूर्य भी उदय होने के लिए अभी अंगड़ाइयाँ लेने को तैयार हो रहा था, वह कमल भी खिलने को तैयार हो रहा था कि कमल खिलते खिलते पहले ही बंद हो गया था। यह लगभग कहा जाता है कि दो पच्चीस के आसपास के समय के ये वीडियो है जो आप देख रहे हैं। अंतिम शब्द क्या थे गुरुवर के, कभी आपने सोचा है? सिर्फ मुख से निकला ओम और फिर पंच तत्व में विलीन हो गए। सुनिए जरा, जब वह अंतिम समय में सबसे क्षमा मांग रहे थे और क्षमा कर रहे थे, तब उनके मुख से बताया जा रहा था कि जो आपने योग सागर जी महाराज को बताया है वह पूरा संघ मानेगा। और समय सागर जी, यह दो नाम आपको स्पष्ट इसमें सुनाई भी देंगे। सुनिए जरा इस अंतिम क्षण के इस एक्सक्लूसिव रूप से आपको दिख रहे वीडियो में।
आपका उत्तराधिकार बहुत अच्छे से चलेगा, आगे बढ़ेगा, आप निश्चिंत होकर के।
हाँ। आपने जो संकेत दिए प्रभु सबको मान्य है, पूरे हाँ पूरे संघ को मान्य है, पूरे संघ को मान्य है, पूरा मानेगा।
और हाँ, जो आपने, जो आपने आदेश दिए हैं, संकेत दिए हैं, जो आपने निर्देश दिए, पूरा संघ माना। बाहर से सभी संघों के नमोस्तु आपको आ रहे हैं।
हाँ।
ज्येष्ठ श्रेष्ठ मुनिवर समय सागर जी महाराज आदि आदि मुनि संघ सभी, आरिकाएं सभी, सभी की तरफ से नमोस्तु आपको आ रही है।
हाँ। हाँ।
सारे आरिका संघों की नमोस्तु है, सारे मुनि संघों की नमोस्तु है, सभी ब्रह्मचारी भाई, त्यागी व्रती भाई बहनों की, सभी की,
पूरे मुनि की नमोस्तु श्री सरी ब्रह्मचारी भाइयों की, सभी ब्रह्मचारी बहनों की, सभी
क्षुल्लक केलक महाराज की भी नमोस्तु।
क्षुल्लक गिलक सभी की, और सभी ने क्षमा याचना आपसे की है।
हाँ।
आप उत्कृष्ट उत्कृष्ट छपक राज हैं, हम सबको गर्व है, गौरव है, आप उत्कृष्ट छपक राज हैं।
और आचार्य श्री, आचार्य श्री संघ के लिए जो निर्देश आपने दिए हैं, पूरा संघ उस निर्देश को स्वीकार करता है।
पालन करें। और मुनिश्री निर्णय
जो आपने घोषणा की है उसका पूरा पालन करेंगे हम लोग।
मुनिश्री निर्णय पर मुनिश्री योग सागर जी को आपने जो संकेत दिए हैं उन सबका हम लोग पालन करेंगे।
हाँ, उस संकेत का,
पूर्णतः हम लोगों ने ये वचन दिया है महाराज जी को।
हाँ, आपका पूरा का पूरा आदेश का पालन पूरा संघ अंशतः करेगा।
आपने अपने जो आचार्य पद का त्याग करके महाराज जी को बताया है।
हाँ, जो आपने आचार्य पद का
हाँ, बोलो महाराज महाराज
ज्येष्ठ संघ के ज्येष्ठ श्रेष्ठ मुनिवर जब योग सागर जी आए हैं और उनके लिए आपने जो संकेत दिया है संघ की साक्षी में, उसका पूरा का पूरा अक्षरशः आदेश का पालन पूरा संघ करेगा।
त्याग किया है, हाँ।
हाँ।
चलिए कक्ष देखिए, सूना सूना। गुरुवर जब हमारे से बीच से गए थे तो कहते हैं सल्लेखना इसी कक्ष में धारण की थी। ऐसे ही कमरा रहा है जीवन भर उनका। हमने स्वयं कई बार देखा, शिरपुर में देख के गदगद रह गए थे जब इस तरह कमरे में थोड़ा चौड़ा था, जब विराजमान थे और सामने घड़ी रखी होती थी नीचे की तरफ, कभी दीवार पर नहीं देखी, नीचे रखी थी, जैसे आंखें देख रही हैं घड़ी सामने दिख जाती थी, ऐसे रखी जाती थी। यह सुना कमरा आज यहाँ पर पड़ा, यह तख्त और सामने ये लकड़ की कुर्सी किस तरीके से सुनी हो गई है। कल तक गुरुवर यहाँ थे, कितनी चहल पहल थी, हम रंग थे, आज उनके जाने के बाद यह सूना हो गया। और अब यह देखिएगा, दूसरा रूप आज से लगभग 70 से 78 साल पहले 1946 में जन्म था। तब जन्म कहाँ था यह SADLAKHA का वह कमरा और वह घर दिखा रहे हैं आपको। 78 साल में कितना बदल गया, एक जीवन हमारे बीच में आया, भगवान का हमारे बीच से चले दिया। अवतरण हुआ था 1946 में और 2024 में उस कहीं और जाके अवतरित हो गया। पहले वो देखा था, अब यह 1946 से बाद का देख रहे हैं, जहाँ पर विद्याधर भी थे, जहाँ तोता भी था, जहाँ पीलू भी थे, अरे बहुत नाम से थे। यहीं से वह विद्यासागर बनकर हम सब के गुरुवर, पूरे विश्व के गुरुवर बन गए थे। हाँ, यह है वो अंतिम सिंहासन जिस पर उनकी अंतिम यात्रा निकली। सोच रहा था ये भी कि मुझे भी कैसा सौभाग्य मिल गया इस काष्ठ को, इस लकड़ी को, कि उसका मैं सिंहासन बन गया उस गुरुवर के लिए जिसके अंदर आत्मा रूपी परमात्मा तो नहीं था, पर उस पंच तत्व मिल के लिए उस शरीर को मैं अपने साथ अग्नि संस्कार में प्रवाहित हो जाऊंगा। यही है वह अंतिम क्षण का वह जो सिंहासन बना था। और यह है अंतिम दर्शन अग्नि संस्कार से पहले के सबसे आखिरी रूप में, जब गुरुवर पर सब लोगों ने अपनी अपनी कहते हैं अपने गोले चढ़ाए थे। उन गोलों से पहले का यह अंतिम रूप से उनकी वह छवि जो साफ पूरे दोन को बता रही थी, आज मैं तुम्हारे बीच से जा रहा हूँ, पर मेरी ज्योति ऊपर सूरज की तरह और रात को चंद्र में चमकाती रहेगी, तुम सबको चमकाएगी। रोशनी तुम्हें अपने अंदर ग्रहण करनी होगी। उस रोशन में जगमग को अपनी आत्मा को सत्कार करो, आत्मसात करो, वही तुम्हारे लिए पूज वंदनीय और पूजनीय होगा। संभवतः यह चित्र जो हमें मिले हैं यह आचार्य श्री के अंतिम पड़गाहन के हैं, जो 3 दिन पहले के थे। शायद यही था। देख लीजिएगा कितना चित्त सौम्य है, कोई तनाव नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई पीड़ा नहीं अपनी उनकी इस विधि के अंदर आपको दिख रही होगी। शरीर कमजोर दिख रहा होगा, पेट पीठ से लड़क चिपक गया होगा, लेकिन नहीं, चर्या वही दिख रही होगी, वही मुद्रा दिख रही है और वही सिंह की तरह चर्या करते हुए गुरुवर इस अंतिम पड़गाहन के दृश्य आपको दिखा रहे हैं, जो संभवतः यह अंतिम पड़गाहन था। और अब यह देखिएगा, अघोषित, अभी घोषणा नहीं हुई है, लेकिन गुरुवर ने कह दिया है, यह है हमारे अब बनने वाले आचार्य रूप के इनका पहला पड़गाहन। कहें तो हम उनके जाने के बाद आचार्य के रूप में जो बनेंगे समय सागर जी का। देख रहे हैं किस तरीके से अभी च-, विधि लेकर जा रहे हैं और फिर अब आगे दृश्य देख रहे हैं किस तरीके से इनका आहार, ये पहला आहार कहेंगे, अभी घोषणा नहीं हुई है विधिवत रूप से, लेकिन आचार्य श्री ने 6 फरवरी को ही योग सागर जी मुनिराज को कह दिया था कि अब मेरे बाद यह पद निर्पायक श्रमण समय सागर जी को दे दिया जाए, जिनका यह चित्र आप देख रहे हैं आज सुबह के। यह वीडियो आप देख रहे हैं जब समय सागर जी महाराज के पास ऐसी सूचना लेकर पहुंचे थे अशोक पाटनी जी। आंखों से आंसू बरस रहे थे, मुंह से शब्द नहीं निकल रहे थे जब वह इस तरह की जानकारी स्वयं समय सागर जी महाराज को दे रहे थे। उन्होंने क्या कहा था वह बता रहे थे। यह वह भावुक क्षण है जब समय सागर जी के पास जब दानवीर अशोक पाटनी जी पहुंचकर उनके सामने सारी बातें कहते हैं। संजय जी थे उस समय थे महाभारत के समय में, वैसे सारी बातें उनको बता रहे थे। अब आपको आज से बावन साल पहले के वह दृश्य दिखा रहे हैं। ये उन्नीस सौ बहत्तर का चित्र है, वह दृश्य है जो बहुत कम विरले आचार्य बनने पर लोगों को नसीब होता है, ऐसे संतों को। दादा गुरु आचार्य श्री ज्ञान सागर जी देख रहे हैं नीचे पाटे पर हैं और ऊपर पाटे पर हमारे गुरुवर आचार्य श्री विद्यासागर जी। ये है वह जब आचार्य श्री विद्यासागर जी को आचार्य पद अपने गुरु से मिला था उन्नीस सौ बहत्तर के वह यादगार चित्र है ये, जब उन्हें आचार्य पद मिला था। इस तरीके से आचार्य पद मिलता है, ऐसे गिने चुने ही क्षण मिल पाए हैं इतिहास के अंदर। और देख रहे हैं जिसमें जैसे आचार्य पद देते हैं वह दादा गुरु आचार्य नीचे पाटे पर हो गए और ऊपर आचार्य पर विद्यासागर जी मुनिराज बैठ गए, क्योंकि अब वह आचार्य थे और वह मुनि थे जब उन्होंने आचार्य पद दिया। और अब के दृश्य दिखाते हैं अब क्या होने वाला है। और जाते जाते अब यह दृश्य देख लीजिएगा, आचार्य श्री विद्यासागर जी और साथ में है निर्यापक श्रमण समय सागर जी। प्रकृति का खेल कोई नहीं जानता, अपने सामने तो आचार्य पद नहीं दे पाए, पर इतना जरूर कह पाए योगराज जी मुनिराज मेरे बाद मेरा आचार्य पद इन समय सागर जी लक्ष्मण जी को दे दिया जाए। यह दस वह भावुक क्षण थे जिनमें चौदह तरह के आपको दिखाए क्षण, चित्र, फोटो, यादगार स्मृतियां जो हर के दिल में रहेंगी, जो कहते हैं इन क्षणों को देखकर कोई भूल नहीं पाता। गुरुवर अरे आप सामने से चले गए, पर जिसको दिल में हमने कैद कर लिया वो जा कैसे सकते हैं। सादर jaijinendra. और हाँ, आचार्य श्री गुरुवर के प्रति विनयांजलि सभा का आयोजन किया गया है दिल्ली एनसीआर के लिए। जी हाँ, दिल्ली के दरियागंज बालाश्रम में आचार्य श्री शुद्ध सागर जी, आचार्य श्री प्रज्ञा सागर जी का निर्देशन है इसमें, आचार्य श्री अनेकांत सागर सत्संग, इन तीनों आचार्यों के सानिध्य में कल मंगलवार सुबह नौ बजे, जी हाँ, गुरुवर के प्रति अपना समर्पण, अपनी विनयांजलि के लिए आइएगा जरूर। दिल्ली एनसीआर कहीं से भी आइएगा, बस बालाश्रम सुबह नौ बजे पहुंच जाइएगा।